नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
हिंदी दिवस पर रांची के प्रोजेक्ट भवन में समारोह। हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। हिंदी भाषा को पसंद करने वाले लोगों के लिए 14 सितंबर यानी आज का दिन बेहद ही महत्व रखता है। हिंदी दिवस पर रांची के प्रोजेक्ट भवन सभागार में दोपहर डेढ़ बजे समारोह का आयोजन किया गया है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग की ओर से समारोह का आयोजन किया जाएगा। इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। बता दें, बीआईटी मेसरा के राजभाषा विभाग और सीडेक पुणे से मिलकर अनुवाद सॉफ्टवेयर कंठस्थ तैयार किया गया है। यह सॉफ्टवेयर स्मृति आधारित अनुवाद कर सकेगा। हिंदी दिवस के मौके पर इस सॉफ्टवेयर के इंस्टॉलेशन और इस्तेमाल का प्रशिक्षण दिया गया। रांची में लंपी वायरस से एक बछड़े की मौत, गाय बीमार। Jharkhand की राजधानी रांची के चान्हो प्रखंड के पतरातू गांव में एक किसान के बछड़े में लंपी वायरस जैसा लक्षण दिखने के बाद उसकी मौत हो गई। इससे पशुपालकों में दहशत का माहौल है। बताया जा रहा है कि पतरातू गांव के किसान भानु महतो की डेयरी में 40 गाय हैं। यहां कुछ दिन पहले उनकी डेयरी में एक बछड़े व गाय में लंपी वायरस जैसा लक्षण दिखाई दिए, जिसके बाद 12 सितंबर को बछड़े की मौत हो गई। वही गाय काफ़ी बीमार व कमज़ोर हो गई है। लंपी वायरस जैसे लक्षण से एक बछड़े की मौत व एक गाय के बीमार होने की जानकारी मिलने पर जिला व प्रखंड से पशु चिकित्सकों की टीम सोमवार व मंगलवार को भी पतरातू गांव पहुंची थी। उनकी देखरेख में बीमार गाय को अलग रखकर उसका उपचार किया जा रहा है। पलामू में जीप पलटने से दो की मौत, आधा दर्जन घायल। पलामू जिले के छतरपुर थाना क्षेत्र के चराई कुटिया मोड़ से पाटन जाने वाली मुख्य सड़क के कुटिया के समीप केरकी मोड़ के पास बुधवार को एक कमांडर जीप सड़क से खेत में पलट गई। इस घटना में दो लोगों की मौत हो गई, वहीं आधा दर्जन लोग घायल हुए हैं। मृतकों में एक महिला और एक युवक शामिल है। बताया जाता है कि जीप सरईडीह से पाटन होते हुए मेदिनीनगर जा रही थी। मिली जानकारी के अनुसार महिला नौडीहा बाजार प्रखंड के पंचायत खैरा दोहर निवासी अनवर हुसैन की 35 वर्षीय पत्नी। हजारीबाग में लंगूर के पढ़ने का जुनून। Jharkhand के हजारीबाग जिले का चौबारन प्रखंड एक बार फिर चर्चा में है, जहां एक स्कूल में लंगूर भी बच्चों के साथ पढ़ाई कर रहा है। मामला Jharkhand बिहार सीमा से 13 किलोमीटर दूर पठार और पहाड़ों के बीच स्थित उत्क्रमित प्लस टू उच्च विद्यालय दनुआ का है। यहाँ पिछले कई दिनों से कक्षा में पढ़ने के लिए एक लंगूर पहुंच रहा है और बच्चों के साथ बैठकर पढ़ाई भी करता है। स्कूल के प्रिंसिपल रतन कुमार वर्मा ने बताया है कि लंगूर के स्कूल में यू अचानक आने से बच्चे और शिक्षक घबरा जाते हैं। शनिवार को भी लंगूर आया और फिर नौवीं कक्षा में बैठकर क्लास में पढ़ा रहे शिक्षक की बात ध्यान से सुनने रहा।
पतरातू डैम के चार फाटक खोले गए, दामोदर में उफान। दो दिनों से लगातार हो रही भारी बारिश के बाद रामगढ़ जिले के पतरातू डैम के दो और फाटक खोल दिए गए हैं। कुल चार फाटकों से एक लाख क्यूबिक मीटर पानी का डिस्चार्ज हो रहा है। प्रत्येक फाटक से पच्चीस पच्चीस हज़ार क्यूबिक मीटर प्रति घंटा पानी डिस्चार्ज किया जा रहा है। बता दें कि इससे पहले विगत 12 सितंबर को फाटक नंबर चार और छः को तीन तीन इंच खोला गया था। वहीं मानसून में इससे पूर्व 23 अगस्त को डैम के दो फाटक को पाँच पाँच इंच खोल दिया गया था। Jharkhand हाई कोर्ट में बाबूलाल मरांडी की याचिका पर हुई सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में स्पीकर पर पक्षपात का आरोप लगाने वाली बाबूलाल मरांडी की याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान विधानसभा के अधिवक्ता की ओर से कहा गया है कि यह याचिका सुनवाई योग्य नहीं है, क्योंकि इस मामले में आदेश सुरक्षित है और आदेश किसी भी पक्ष में आ सकता है। प्रार्थी की ओर से स्पीकर के यहाँ कई अन्य आवेदन होने का जिक्र करते हुए उसे अदालत के रिकॉर्ड पर लाने का आग्रह किया गया, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया। मामले में अगली सुनवाई 22 सितंबर को होगी। Jharkhand के आठ जिलों में फाइलेरिया उन्मूलन अभियान। लिम्फेटिक फाइलेरिया हाथी पांव के उन्मूलन को लेकर 16 से 30 सितंबर तक Jharkhand के आठ फाइलेरिया प्रभावित जिलों रांची, लोहरदगा, हजारीबाग, गिरिडीह, गढ़वा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और खूंटी में अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान में फाइलेरिया रोग के उन्मूलन के लिए मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम के तहत दवा खिलाई जाएगी। इस बार सभी दवाएं सामने खिलाई जाएंगी। इसकी जानकारी देते हुए एनसीबी बीडीसी केंद्र सरकार के संयुक्त निदेशक डॉक्टर छवि पंत जोशी ने बताया है कि देश के 131 जिलों में फाइलेरिया की पहचान के बाद इलाज भी चल रहा है। Jharkhand में लव जिहाद नक्सल अभियान की आज समीक्षा करेंगे डीजीपी। पुलिस मुख्यालय में बुधवार की दोपहर डीजीपी नीरज सिन्हा सभी जिलों के एसपी, रेंज डीआईजी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अपराध पर समीक्षा बैठक करेंगे। Jharkhand में हाल के दिनों में लगातार आई लव जिहाद की वारदातें, विभिन्न जिलों में इसे लेकर सांप्रदायिक तनाव व चल रहे नक्सल अभियान में मिली सफलताएं व चुनौतियां इस बैठक के महत्वपूर्ण विषय हैं। डीजीपी एक एक कर सभी चर्चित घटनाओं के बारे में जानकारी लेंगे और उन घटनाओं के बाद से लेकर अब तक की कार्रवाई व अनुसंधान की प्रगति पर भी रिपोर्ट लेंगे। जहां कमियां होगी उन्हें दूर करने के लिए भी वे आवश्यक दिशा निर्देश जारी करेंगे। हिंदी को बढ़ावा देने के लिए रांची पुलिस का नया तरीका। देश में हिंदी को बढ़ावा देने के लिए रांची जिला के सभी थानों में स्वागत कक्ष में पीड़ितों की समस्या हिंदी में सुनी जाती है। थाना में जो भी पीड़ित पहुंचते हैं उनसे पुलिसकर्मी हिंदी में बात करते हैं और उनकी समस्या को दूर करते हैं।
इसके अलावा एफआईआर में भी ज़्यादातर हिंदी का इस्तेमाल किया जा रहा है। विश्व हिंदी दिवस के मौके पर रांची पुलिस का कहना है कि थाना स्तर से हिंदी को बढ़ावा देने का लगातार प्रयास किया जा रहा है। बीट पुलिसिंग में शामिल पदाधिकारियों को भी निर्देश दिया गया है कि वह जिस जिस इलाके में जाकर लोगों का डिटेल लेंगे, वह हिंदी का इस्तेमाल करेंगे। रांची जिला बल में जितने भी पुलिस पदाधिकारी हैं, जिनके पास सरकारी नंबर है, उनका कॉलर ट्यून Jharkhand पुलिस पर है। चाईबासा के टोटो में नक्सलियों द्वारा छुपाया गया बक्सा मिला। सीआरपीएफ की एक बटालियन एवं जिला पुलिस ने नक्सल प्रभावित टोटो थाना अंतर्गत कोल्हान रिजर्व वन क्षेत्र के हुंसिपी गांव के समीप घने जंगलों में सर्च अभियान चलाकर नक्सलियों द्वारा जमीन के अंदर एक बक्सा में छिपा कर रखे गए अनेक सामान बरामद करने में सफलता पाई है। नक्सलियों के खिलाफ यह सर्च ऑपरेशन द्वितीय कमान अधिकारी सह अभियान कमांडर परविंदर सिंह के नेतृत्व में चलाया जा रहा था। सीआरपीएफ एक बटालियन के तीन अलग अलग कंपनी के कमांडर उप कमांडेंट शंभू विश्वास, सहायक कमांडेंट सुरेंद्र एवं सहायक कमांडेंट नूपुर चक्रवर्ती के सहयोग से चलाया गया। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बहाल होंगे इंटरनेट सेवा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों की सूरत व सेहत बदलने की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। इन्हें नई शिक्षा नीति के अनुरूप तैयार किया जा रहा है। सभी स्कूलों को एक सप्ताह के अंदर पंद्रह पन्नों की रिपोर्ट संबंधित स्कूल में जमा कर देनी है। इस रिपोर्ट में स्कूल के शिक्षक को विद्यालय की शैक्षणिक गुणवत्ता को बढ़ावा देने तथा आधारभूत संरचना की उपलब्धता तथा आवश्यकता को लेकर कई बिंदुओं का उल्लेख करना होगा। इसके आधार पर अब स्कूलों को राशि का आवंटन किया जाएगा तथा इन्हीं बिंदुओं के आधार पर स्कूल के वार्षिक विकास कोष से भी खर्च करने की अनुमति होगी। वहीं स्कूल से मांगी गई रिपोर्ट की शुरुआत विद्यालय का नाम, विद्यालय की प्रथम कक्षा, विद्यालय की उच्चतम कक्षा, विद्यालय के पोषक क्षेत्र की कुल आबादी, विद्यालय में सरकारी व संविदा आधारित शिक्षकों की संख्या से करनी है।
धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.